Achyranthes aspera, prickly chaff flower, Apamarga, Chirchita या उल्टा कांटा। नमस्कार, इस चैनल पर बहुत से ऐसे Wild Leafy Vegetables के बारे में बताया गया है जिन्हें आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो हमारे परिवेश में पाए जाते हैं लेकिन हम उनको पहचानते नहीं हैं, इसलिए अति पौष्टिक और औषधीय गुणों से युक्त होने के बाद भी हम उनका उपयोग नहीं कर पाते हैं। आज मैं एक ऐसे ही पौधे के बारे में आपको बताऊंगा। यह पौधा हमारे आसपास मिलता है और कभी न कभी इस पौधे से हमारा संपर्क हुआ है। आप जानते हैं कि जब भी हम किसी घास के मैदान में, सड़क के किनारे, खाली पड़ी ज़मीन में चलते हैं तो अक्सर हमारे पैंट पर छोटे-छोटे फल, कांटेदार फल चिपक जाते हैं, जिन्हें एक-एक करके निकालना पड़ता है। तो यह पौधा है Achyranthes aspera, Apamarga Chirchita या उल्टा कांटा। आज हम इसके बारे में जानेंगे। अपने परिवेश में जो खरपतवार के रूप में उगने वाले अति पौष्टिक और स्वादिष्ट पौधे हैं और जो औषधीय गुणों से युक्त हैं, उनके उनका उपयोग हम जानकारी न होने के कारण नहीं कर पाते हैं। तो यदि आपको ऐसे पौधों में रुचि है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए आज हम जानते हैं Achyranthes aspera, Apamarga Chirchita या उल्टा कांटा के बारे में, जो हमारे परिवेश में पाया जाता है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि यह पौधा देखने में कैसा लगता है, यह किन-किन पौष्टिक तत्वों से युक्त है, इसके औषधीय गुण क्या हैं, इसे हम कैसे पहचानेंगे और इसके उपयोग की विधि क्या होगी। तो इस पौधे का बोटेनिकल नाम है Achyranthes aspera, जो अमरैंथेसी फैमिली का सदस्य है। उरांव, मुंडा और संथाल आदिवासी समाज इसे Chirchithi साग के नाम से जानते हैं। हिंदी में इसे Chirchita, Latzira, Apamarga, बंगाली में Apamarg, Apang, गुजराती में Aghedo, Apamarga, कन्नड़ में Uttareni, Mayura, मलयालम में Katalati, Vankadaladi, उड़िया में Apamarga, तमिल में Akatam और इंग्लिश में Prickly Chaff Flower के नाम से लोग जानते हैं।
यह पौधा खरपतवार के रूप में खाली पड़ी जमीनों में सड़क के किनारे स्वयं उगता है और बहुत ही कॉमन है। आपके आसपास 500 मीटर में यह पौधा उपलब्ध हो सकता है। यह पौधा सीधा हो सकता है या जमीन पर फैला हुआ हो सकता है, ब्रांच्ड होता है और इसकी लंबाई एक मीटर तक अधिकतम हो सकती है, लेकिन इसका जो बेस होता है वो उडी होता है। अब इसे पहचानेंगे कैसे, तो आप चित्र में देख सकते हैं कि इसके फल हमारे कपड़ों से चिपक जाते हैं। इसका स्टेम जो होता है, तना, वो एंगुलर होता है, रिब्ड होता है, सिंपल या ब्रांच्ड होता है और रेडिश पर्पलिश रंग का होता है। पत्तियां इसकी तने पर अपोजिट होती हैं, एक दूसरे के विपरीत होती हैं, मोटी होती हैं, चार से बारह सेंटीमीटर लंबी और आठ सेंटीमीटर चौड़ी होती हैं और इनके ऊपर रोए पाए जाते हैं। इनके फूल जो होते हैं वो सफ़ेद और ग्रीनिश कलर से युक्त होते हैं और एक्सिलरी और टर्मिनल स्पाइक के रूप में होते हैं, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। पचहत्तर सेंटीमीटर लंबे ये स्पाइक होते हैं और फल जो होते हैं ये यूट्रिकल प्रकार के होते हैं, बेस पर ये गोल होते हैं और सिलिंड्रिकल होते हैं। बीज इसके रेडिश ब्राउन होते हैं और सिलिंड्रिकल होते हैं। अब किस सीजन में मिलता है, तो यह अगस्त से फरवरी तक इसकी कोमल पत्तियां काफ़ी मात्रा में उपलब्ध होती हैं। इसे साग के रूप में पका करके लोग उपयोग करते हैं। अब इसे खाने के लिए इसके यंग पत्तियों को और कोमल तने को तोड़ा जाता है और उसको अन्य सागों के साथ भी पकाया जाता है। इसके बीज में बहुत बड़ी मात्रा प्रोटीन की होती है जिसे पका करके खाया जाता है। अब इसके पौष्टिक गुणों के बारे में अगर हम देखें तो इसमें प्रोटीन काफ़ी अधिक मात्रा में होती है, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट, फैट पर्याप्त मात्रा में होता है और एनर्जी दो सौ चौरानवे किलो कैलोरी प्रति 100 ग्राम साग से हमें प्राप्त होती है। इसमें न्यूट्रिएंट्स में मुख्य रूप से विटामिन बी की भरमार होती है। Vitamin B one, B two, B three, B six, B nine पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें मिनरल्स में सोडियम काफ़ी मात्रा में, पोटेशियम, कैल्शियम काफ़ी मात्रा में, मैग्नीशियम काफ़ी मात्रा में और फास्फोरस पाया जाता है। ट्रेस मेटल में देखें तो आयरन इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में पाया जाता है। कॉपर, जिंक, मैंगनीज और एल्युमिनियम की भी पर्याप्त मात्रा होती है। अब अगर हम इसके औषधीय गुणों को देखें तो जो ट्रेडिशनल हीलर्स हैं उसके लिए पौधा एक वरदान के रूप में है। सदियों से इसका विभिन्न बीमारियों में उपयोग किया जाता रहा है। कारण यह है कि इसके बीज, इसके तना, इसकी जड़ें, इसकी पत्तियां सभी मेडिसिनल प्लांट के अवयव के रूप में इस्तेमाल होती हैं।
कारण ये है कि इसमें एल्केलॉइड, फ्लेवोनॉइड, सेपोनिन, स्टीरॉयड और टर्पिनॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, जो इसे औषधीय गुण प्रदान करते हैं। फ्लेवोनॉइड्स की कुछ वैरायटीज इसमें पाई गई हैं जो एंटी कैंसरस होती हैं और कैंसर को बढ़ने से रोकती हैं और बहुत सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स में इसका उपयोग होता है। अन्य बीमारियां जिनका इलाज इससे किया जाता है उसमें घाव हैं, बॉयल्स हैं, जिनमें इसकी पत्तियों का लेप लगाया जाता है। इसको डायरेक्टली लगाने पर इसमें काफ़ी हीलिंग प्रॉपर्टीज होती हैं, जिसके कारण ये घाव को भरने में सहायक होते हैं। इनडाइजेशन या अपच में यह काफ़ी कारगर है क्योंकि इसमें यह बहुत अच्छा एपेटाइजर है और इसमें डाइजेस्टिव प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। पाइल्स या फिस्टुला में ये बहुत कारगर औषधि मानी जाती है क्योंकि यह परगेटिव होती है, तो ये स्टूल को लूज करती है और बॉवेल मूवमेंट को बढ़ाती है, जिससे कि पाइल्स और फिस्टुला का रिस्क बहुत कम हो जाता है। इसमें कुछ ऐसे तत्व भी पाए जाते हैं जो पेट के कृमि को नाश करते हैं, तो यह कृमिनाशक या एंटी वर्म के लिए भी की तरह भी यूज होता है। कफ और कोल्ड की यह बहुत कारगर औषधि मानी जाती है क्योंकि इस यह दवा जो है ये कफ को दूर करती है और इसमें इसकी तासीर गर्म मानी जाती है। अल्सर ट्रीटमेंट में भी इसका काफ़ी उपयोग होता है। कारण ये है कि यह एंटी अल्सर के साथ साथ गैस्ट्रो प्रोटेक्टिव भी होती है। यह गैस्ट्रिक जूस जो निकलते हैं इंटेस्टाइन में उसके वॉल्यूम को कम करती है, तो ये टोटल एसिडिटी को कम करती है और पीएच को बढ़ाती है, जिसके कारण गैस्ट्रिक सेल्स में एसिड डैमेज नहीं होता है और इस कारण से अल्सर को ये प्रिवेंट करती है। वेट लॉस में भी इसके बीज काफ़ी उपयोगी माने जाते हैं। जितना भी एक्सेस फैट शरीर पर एक्यूमुलेट होता है ये उसको कम करते हैं और सीरम के लिक्विड प्रोफाइल को बदलते हैं। किडनी स्टोन में ये बहुत ही कारगर मानी गई है क्योंकि किडनी में जो स्टोन्स छोटे-छोटे बन जाते हैं, यह डायूरेटिक गुणों के कारण उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है, जिसके कारण उनका निष्कासन आसानी से हो जाता है। स्किन की बीमारियों में भी यह अचूक औषधि मानी गई है। इसकी पत्तियों का लेप लगाने से, ये जड़ों का, का को पीस कर लगाने से ईचिंग में, स्किन रैशेज में काफ़ी इसका उपयोग किया जाता है। कान दर्द और दांतों के दर्द में यह बहुत ही अचूक औषधि मानी जाती है। इसका तेल जो है वो कान दर्द और दांतों के दर्द में बहुत कारगर है। ऐसी मान्यता है आदिवासी समाज में कि यदि दातून के रूप में इसकी डंठल हम लोग यूज़ करें तो दांत कभी भी खराब नहीं होते हैं।
इसके अतिरिक्त इंसेक्ट बाइट में, डॉग बाइट में, स्नेक बाइट में और स्कॉर्पियन बाइट में इसका सदियों से प्रयोग होते रहा है, क्योंकि इसमें दर्द निवारक क्षमता है और घाव को भरने में हीलिंग प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी होती है। साथ ही साथ चूंकि दूर देहात या जंगली इलाकों में एंटीडोट स्नेक वेनम का उपलब्ध नहीं हो पाता है, तो सदियों से यह इसकी पत्तियों का रस और पत्तियों का लेप ऐसे बाइट्स में यूज किया जाता रहा है। अभी फार्माकोलॉजिकल स्टडीज में यह पाया गया है कि इसमें इसके पत्तियों में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं, फाइटोकेमिकल्स पाए जाते हैं, जो रसेल वाइपर ऐसे पॉइजनस स्नेक के वेनम को न्यूट्रलाइज करते हैं। उदाहरण के लिए बीटा साइटोस्टेरॉल और क्वेरसेटिन ऐसे फाइटोकेमिकल्स इसे यह क्षमता प्रदान करते हैं। तो आज हमने इस ऐसे इस पौधे के बारे में जाना जो हमारे परिवेश में पाया जाता है और हम इसको इसका नाम नहीं जानते हैं, इसके गुणों को नहीं जानते हैं, इसलिए हम उसको उपयोग नहीं कर पाते हैं। जबकि यह पौधा मुफ्त में प्रकृति ने हमको उपलब्ध कराया है और ये न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी प्रदान करने में प्रभावी सिद्ध हो सकता है। तो आइए हम इसके बारे में जानें, इसका प्रचार प्रसार करें, क्योंकि प्रकृति ने यह पौधा हमको मुफ्त में उपलब्ध कराया है, वरदान के रूप में उपलब्ध कराया है, तो इसका उपयोग हम सभी को करना चाहिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।